नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर जाने किन महिलाओं को पीएम मोदी ने सौंपा अपना ट्विटर अकाउंट। दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश की सात महिलाओं को अपना ट्विटर अकाउंट सौंपा है, जिसमें से पहली महिला का नाम है स्नेहा मोहनदास, जो बेघर लोगों को खाना खिलाने के लिए फूड बैंक इंडिया नाम का अभियान चलाती है। दूसरी महिला मालविका अय्यर है, जिन्होंने तेरह साल की उम्र में एक बम धमाके में अपने दोनों हाथ गंवा दिए। तीसरी महिला है कश्मीर की आरिफा, जिन्होंने अपने राज्य के खत्म होते शिल्प को पुनर्जीवित करने का बीड़ा उठाया है। चौथी महिला है कल्पना रमेश, जो जल संचयन संचयन का कार्य करती है। पांचवी महिला का नाम है विजया पवार, वह महाराष्ट्र के बंजारा समुदाय की है। छठवीं महिला कलावती देवी है, जो कि कानपुर की रहने वाली है। आइए जानते हैं इन महिलाओं की कहानी। स्नेहा मोहनदास फूड बैंक नाम के नाम से अभियान चलाती है, जो बेघरों को खाना खिलाने का काम करता है। उन्होंने अपनी कहानी साझा करते हुए लिखा, आपने सोचने के लिए खाना जरूरी है के बारे में सुना होगा। अब समय है इस पर कार्य किया जाए और गरीबों को एक बेहतर भविष्य दिया जाए। मुझे अपनी माँ से प्रेरणा मिली, जिन्होंने बेघरों को खाना खिलाने की आदत डाली। मैंने फूड बैंक इंडिया नाम के अभियान की शुरुआत की। भूख मिटाने की दिशा में मैंने स्वयंसेवियों के साथ काम किया है, जिनमें से ज़्यादातर विदेश में रहते हैं। हमने 20 से ज़्यादा सभाएं की, अपने काम के जरिए कई लोगों को प्रभावित किया। हमने साथ में मिलकर खाना बनाने, कुकिंग मैराथन, स्तनपान जागरूकता जैसी गतिविधियों की शुरुआत की। मुझे तब सशक्त महसूस होता है जब मैं वह करती हूँ जिसका मुझे शौक़ है। मैं अपने देश के नागरिकों, खासकर महिलाओं को आगे आने और मेरे साथ हाथ मिलाने के लिए प्रेरित करना चाहती हूँ। मैं सभी से आग्रह करती हूँ कि कम से कम एक ज़रूरतमंद व्यक्ति को भोजन कराए और एक भूख मुक्त गृह में योगदान दे। मालविका अय्यर ने अपनी कहानी बताते हुए कहा कि तेरह साल की उम्र में मैं एक बम धमाके में मैंने दोनों हाथ गंवा दिए और पैर भी बुरी तरह से जख्मी हो गए थे। इसके बावजूद मैंने काम किया और अपनी पीएचडी की पढ़ाई की। किसी चीज़ को छोड़ देना विकल्प नहीं होता है। अपनी सीमाओं को भूल जाइए और विश्वास और आशा के साथ दुनिया में कदम रखते रहिए। मेरा मानना है कि शिक्षा परिवर्तन के लिए अपरिहार्य है। हमें भेदभावपूर्ण रवैयों को लेकर युवाओं के दिमाग को संवेदनशील बनाना होगा। हमें विकलांग लोगों को कमज़ोर या दूसरे पर निर्भर दिखाने के बजाय उसे रोल मॉडल के तौर पर दिखाना चाहिए। मनोवृत्ति विकलांगता को नष्ट करने की आधी लड़ाई है।
माननीय प्रधानमंत्री ने महिला दिवस पर मुझे मेरे विचारों को प्रसारित करने के लिए चुना है। इससे मुझे विश्वास हो गया है कि विकलांगता के मामले में भारत पुराने अंधविश्वासों को खत्म करने के लिए सही रास्ते पर चल रहा है। जम्मू कश्मीर की रहने वाली आरिफा ने अपनी कहानी बताते हुए उन्होंने कहा कि मैंने हमेशा कश्मीर के पारंपरिक शिल्प को पुनर्जीवित करने का सपना देखा, क्योंकि वह स्थानीय महिलाओं को सशक्त बनाने का एक प्रधान एक साधन है। मैंने महिला कारीगरों की स्थिति देखी और इसलिए मैंने नर्मदा शिल्प को पुनर्जीवित करने का काम शुरू किया। मैं कश्मीर से आरिफा हूँ और यह मेरी कहानी है। उन्होंने बताया, जब परंपरा और आधुनिकता का मिलन होता है तब चमत्कार होते हैं। मैंने अपने काम से इसका अनुभव किया है। इसे आधुनिक बाजार की मांग के अनुरूप बनाया गया है। मेरी पहली व्यावसायिक गतिविधि नई दिल्ली में हस्तनिर्मित वस्तुओं की प्रदर्शनी में भाग लेना था। इस प्रदर्शनी से अच्छे ग्राहक और एक टर्नओवर मिला। कल्पना रमेश पानी संरक्षण और वर्षा जल संचयन का काम करती है। अपनी कहानी बताते हुए उन्होंने कहा कि छोटी कोशिशें बहुत बड़ा असर डाल सकते हैं। पानी एक मूल्यवान चीज़ है जो हमें विरासत के तौर पर मिली है। हमारी आने वाली पीढ़ियों को इससे वंचित न होने दें। जिम्मेदारी से पानी का उपयोग, वर्षा जल का संचयन करें, झीलों को बचाएं, उपयोग किए गए पानी को रिसाइकिल करें और जागरूकता पैदा करें। मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं चिड़ियों को वापस किसी झील में ला सकती हूँ या प्रधानमंत्री के अकाउंट से ट्वीट कर सकती हूँ। दृढ़ संकल्प के साथ असंभव को प्राप्त किया जा सकता है। हम जल संसाधनों के प्रबंध प्रबंधन पर सामूहिक कार्रवाई के साथ समुदायों में बदलाव ला सकते हैं। आइए हम परेशानी को खत्म करने वाले बने। विजया पवार ग्रामीण महाराष्ट्र के बंजारा समुदाय से ताल्लुक़ रखती है। वह दो दशकों से गोरमाटी कला के क्षेत्र में कार्य कर रही है। उन्होंने अपनी कहानी साझा करते हुए लिखा, गोरमाटी कला को बढ़ावा देने के लिए पंत प्रधान नरेंद्र मोदी जी ने न केवल हमें प्रोत्साहित किया बल्कि हमारी आर्थिक सहायता भी की। यह हमारे लिए गौरव की बात है। इस कला के संरक्षण के लिए मैं पूरी तरह से समर्पित हूँ और महिला दिवस के अवसर पर गौरवान्वित महसूस कर रही हूँ। छठवीं महिला कलावती देवी है। वह कानपुर की रहने वाली है। अपनी कहानी साझा करते हुए कला देवी ने लिखा कि देश की बहन, बेटी और बहुओं को मेरा यही संदेश है, समाज को आगे ले जाने के लिए ईमानदारी से किया गया प्रयास कभी निष्फल नहीं होता, इसलिए बाहर निकलिए। अगर कोई कड़वी भाषा बोलता है तो उसे बोलने दीजिए। अगर अपने लक्ष्य को पाना है तो पीछे मुड़कर नहीं देखा करते हैं। स्वस्थ रहने के लिए स्वच्छता ज़रूरी है और इसके लिए लोगों को जागरूक रहने में थोड़ा समय ज़रूर लगेगा, लेकिन मुझे पता था कि अगर लोग समझेंगे तो काम आगे बढ़ जाएगा। मेरा अरमान पूरा हुआ। स्वच्छता को लेकर मेरा प्रयास सफल हुआ। हजारों शौचालय बनवाने में हमें सफलता मिली है। मैं जिस जगह पे रहती थी वहाँ हर तरफ गंदगी ही गंदगी थी, लेकिन दृढ़ विश्वास था कि स्वच्छता के जरिए हम इस स्थिति को बदल सकते हैं। लोगों को समझाने का फैसला किया। शौचालय बनाने के लिए घूम घूम कर एक एक पैसा इकट्ठा किया। आखिरकार सफलता हाथ लगी। दोस्तों, इसी प्रकार और भी रोचक जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब करें। हमारे चैनल में विजिट करने के लिए धन्यवाद।